हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस की तरह आज भी दो बेहतरीन इंट्राडे का स्टॉक लेके आऊं जो कल आपको जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले। ये प्रॉपर टेक्निकल व्यू के अकॉर्डिंग दोनों स्टॉक आप लोगों को अपडेट किए जा रहे हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए एक नॉलेजेबल और एक एजुकेशन पर्पज से होने वाला है। और साथ में दोस्तों जो दो कल स्टॉक दिए थे जिनका आज इंट्राडे में कैसा परफॉर्मेंस रहा है वो भी हम आपको अपडेट करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मार्केट का अपडेट दे देता हूं। तो आज भी मार्केट में दोस्तों गिरावट देखने को मिली और ऑलमोस्ट सोलह हज़ार रुपये के आसपास मार्केट क्या हुआ, क्लोज हुआ। मार्केट में अठारह स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव थे, बत्तीस स्टॉक नेगेटिव देखने को मिले, जिसमें से टॉप गेनर की लिस्ट देख सकते हो, साथ में टॉप लूजर की लिस्ट देख के चल सकते हो। तो इन्हीं में से दो बेहतरीन स्टॉक है जो कल इंट्राडे में हमें जोरदार परफॉर्मेंस देंगे। लेकिन दोस्तों कल के दो स्टॉक का परफॉर्मेंस देख लेते हैं आज कैसा रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों हमारा फर्स्ट स्टॉक था हिंदुस्तान यूनिलीवर, जिसे दोस्तों हमने शॉर्ट करने की बोला था बाईस सौ नब्बे से, ठीक है, टारगेट दिया था बाईस सौ सत्तर का। ये स्टॉक ओपन होता है गैप अप तेईस सौ उनतीस रुपये के आसपास, सेम प्राइस का हाई लगाता है और लो लगाता है बाईस सौ छियासी रुपये का। अब आप लोगों को दिख रहा होगा हमारा पोजीशन एग्जीक्यूट हुआ, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ दोस्तों। ये जब मार्केट क्लोज होने में आया, जब मार्केट में आप लोगों ने देखा होगा गिरावट बढ़ रही थी, तब दोस्तों ये स्टॉक के आसपास आया, ठीक है, इस लेवल के आसपास आया और जब जाके दोस्तों इसने इस प्राइस का लो लगाया। जब तक दोस्तों हम ट्रेडिंग टर्मिनल बंद करके बैठ जाते हैं, ठीक है, मोमेंटम हमें मिलना चाहिए दो बजे से पहले पहले, तब हमारे काम की चीज़ है, ठीक है। तो इसमें ट्रेडिंग हम नहीं कर पाए। आप चार्ट पे भी अपना टेक्निकल एनालिसिस देख सकते हो किस प्रकार से हिंदुस्तान यूनिलीवर ने किया है। कल भी सेम यही परफॉर्मेंस हमारे दोनों स्टॉक में रहा था, ठीक है। अब आप देखते हैं कि हिंदुस्तान यूनिलीवर में तो ऐसा रहा, लेकिन सेकेंड स्टॉक में किस प्रकार से रहा ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों हमारा सेकेंड स्टॉक था टेक महिंद्रा का, ठीक है। टेक महिंद्रा को भी हमने शॉर्ट करने की बोला था दोस्तों एक हज़ार बयासी से और एक हज़ार पैंसठ का टारगेट दिया था, ठीक है। तो ये ओपन होता है गैप डाउन एक हज़ार पंचानवे रुपये, सेम वहीं से हाई लगाता है एक हज़ार चौरानवे रुपये नब्बे पैसे और लो लगाता है एक हज़ार पैंतालीस रुपये, ठीक है। इसने दोस्तों हमारा क्या करा था, इसने हमारा टारगेट डन कर दिया था पहले, मतलब इसमें हमें ट्रेडिंग करने का मौका मिला, प्रॉफिट भी हुआ, टारगेट भी डन हुआ। लेकिन दोस्तों जब इसमें गिरावट और बढ़ी सेकंड हाफ में, ठीक है, तब हमने एक मौका और ढूंढने की कोशिश की और हमारा जो Telegram channel है उसमें हमने दोस्तों अपडेट करने की कोशिश की, लेकिन दोस्तों वो मौका बिल्कुल भी नहीं मिल पाया, क्योंकि दोस्तों जो सेलर्स थे वो फटाफट से प्रॉफिट बुक करके निकल रहे थे और बायर स्टॉक को बार बार ऊपर लेके आ रहे थे, जिसके कारण दोस्तों टेक महिंद्रा में जो परफॉर्मेंस था, ठीक है, जो लाइव में देना चाह रहे थे वो नहीं हो पाया, ठीक है। बाकी दोस्तों इंट्राडे का जो स्टॉक दिया था उसमें तो टारगेट जरूर डन हमारा हुआ है। अब इसी अकॉर्डिंग दो बेहतरीन स्टॉक है कल के लिए, तो जो फर्स्ट स्टॉक है सबसे पहले उसको देख लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे लिए जो सबसे फर्स्ट स्टॉक है उसका नाम है दीपक नाइट्राइट। दीपक नाइट्राइट की अगर मैं बात करता हूँ तो पाँच परसेंट की भारी भरकम गिरावट के साथ स्टॉक अठारह सौ इक्यावन रुपये के आसपास क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज था उन्नीस सौ चौवन रुपये, स्टॉक गैप ऑफ ओपनिंग लेता है उन्नीस सौ अड़सठ रुपये, हाई लगाता है उन्नीस सौ तिहत्तर रुपये और लो लगाता है अठारह सौ पैंतीस रुपये। ठीक है, उसके साथ ही वॉल्यूम अगर आप देखेंगे तो सात लाख साठ हज़ार क्वांटिटी का वॉल्यूम भी हमें देखने को मिला है दीपक नाइट्राइट में। अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, कल के लिए क्या मूवमेंट मिलेगा ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों दीपक नाइट्राइट का चार्ट पैटर्न मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया है। अब देखिए दीपक नाइट्राइट की अगर मैं बात करता हूँ ना तो ऊपर से हम पॉइंट को फाइंड करते आते हैं, ठीक है, जिससे क्या रहेगा वैसे कि वैसे सेम कंडीशन हमें नीचे देखने को मिलेगी। देखिए सबसे बड़ा पॉइंट था उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये के लेवल का, जहाँ पर स्टॉक ने सपोर्ट बनाया, रिजेक्शन बनाया, सपोर्ट बनाया, सपोर्ट बनाया, रिजेक्शन बनाया, सपोर्ट रिजेक्शन बनाया, ठीक है। सबसे बड़ा लेवल था उन्नीस सौ पचहत्तर का। जब उसको दोस्तों स्टॉक ने ब्रेक किया, ठीक है, तो वहां पर हम समझ गए थे कि स्टॉक में अब गिरावट नहीं रुकना चाहिए। लेकिन दोस्तों वहां पर एक बड़ा सा साइकोलॉजी नंबर था, वो था उन्नीस सौ रुपये का, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे ना तो आप देख सकते हो कि इस लेवल पे ब्रेक लगना था क्योंकि ये एक साइकोलॉजी नंबर था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो उन्नीस सौ पिचहत्तर रुपये का सबसे बड़ा एक लेवल था, सेम कंडीशन का लेवल हमें अठारह सौ पिचहत्तर का भी देखने को मिल रहा था, क्योंकि यहाँ पर पहले भी स्टॉक ने दोस्तों क्या कर चुका है, सपोर्ट ले चुका है। अब यहाँ पर आप देखिए गिरावट बड़ी सी देखने को मिली, ठीक है, सेकेंड कैंडल ग्रीन बना, तो हमने यही सोचा दोस्तों कि अठारह सौ पचहत्तर रुपये के लेवल को क्या करेगा, क्रॉस करेगा, लेकिन वो नहीं कर पाया। देन उसके बाद जो दो एक एक घंटे की कैंडल थी दोस्तों वो रेट देखने को मिली। मतलब दोस्तों दीपक नाइट्राइट दोस्तों काफ़ी वीक जोन में जा चुका है, सेलर्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिवेट हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि आज का परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, ठीक है, एक घंटे का एक कैंडल है, तो चार कैंडल इधर है, तीन कैंडल सॉरी तीन तीन कैंडल रेड आपको दिख रही है, फिर आपको एक ग्रीन कैंडल दिख रही है और दो फिर रेड दिख रही है। मतलब दोस्तों छः में से पांच कैंडल आपको रेड दिख रही है, ठीक है। मतलब सेलर से ना काफ़ी ज़्यादा स्टॉक के ऊपर क्या हुए थे, एक्टिवेट हुए थे। और दोस्तों यही परफॉर्मेंस हमें कल भी देखने को मिल सकता है दीपक नाइट्राइट के तरफ से। अगर मार्केट में प्रेशर रहता है तो स्टॉक कल हमें अठारह सौ रुपये का लेवल भी ब्रेक करते दिखा सकता है नीचे के साइड में। तो इसका जो लेवल से चलिए वो अपडेट कर देता हूँ। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करिएगा। जब कल की डेट में अगर हमें ये स्टॉक मिलेगा दोस्तों लगभग लगभग अठारह सौ बीस रुपये के लेवल से, तो यहाँ से हम स्टॉक को शॉर्ट करेंगे, टारगेट लेंगे फिक्स अठारह सौ रुपये का, ठीक है। और एसएल अपडेट करने से पहले एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट अपडेट करूंगा मैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है Profit Guru F and call का Telegram channel, जहाँ पर डेली बेसिस पे से बेहतरीन ऑप्शन के कॉल्स प्रोवाइड करते हैं। आज सबसे पहले Bank Nifty का सी बाय करवाने की कोशिश की, लेकिन दोस्तों वो नहीं हो पाया, ठीक है। जिसमें क्या हुआ दोस्तों, पोजीशन एग्जीक्यूट ही नहीं हो पाया। फिर उसके पास मेट्रोपोली हेल्थ केयर का दोस्तों कॉल बाय करवाया, ठीक है। इसका लॉट साइज था 200 का, ठीक है। इसमें हमने दोस्तों 20 पॉइंट का टारगेट बुक करिया, लगभग लगभग हमें इसमें 4000 का प्रॉफिट निकला है, एकदम धमाकेदार, ठीक है। आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा टारगेट डन हुआ, ये देखिए, ये हमारा मेट्रोपोली हेल्थ केयर का टारगेट डन हुआ। डेली बेसिस पे से बेहतरीन लेवल्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आप ट्रेडिंग करके अच्छा खासा पैसा बना सकते हो। उसके साथ ही दोस्तों आप देख सकते हो आप लोगों के लिए फ्री में हेल्प सेंटर भी ओपन है। यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर है, यही व्हाट्सअप नंबर है, ये टेलीग्राम आईडी है। आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें पूछना है, टेक्निकल, फंडामेंटल, स्विंग ट्रेड, कुछ भी चीज़ें पूछना है दोस्तों, लॉन्ग टर्म कुछ भी, आप बाकायदा यहाँ पर पूछिए दोस्तों, यहाँ पर कॉन्टैक्ट करिए, आप लोगों को दोस्तों फ्री में हेल्प दिया जाएगा, फ्री में आप लोगों को रिप्लाई दिया जाएगा। बस आपको करना क्या है, आपको इस Telegram channel में ज्वाइन होना है। और कहाँ से ज्वाइन हो जाओगे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का, ठीक है। वहाँ पर जाइए, उस पर क्लिक करिए और ज्वाइन हो जाइए और ट्रेडिंग का भी फ़ायदा उठाइए। और दोस्तों आप लोगों को कुछ भी चीज़ें पूछना है उसका भी फ़ायदा उठाइए, दोनों का आप लोगों को क्या है, फ्री सर्विस यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। तो इस अपॉर्चुनिटी को दोनों हाथ से गेन जरूर करिए। चलिए हम एसएल जान लेते हैं दीपक नाइट्रेट का। दोस्तों एसएल लेके चलेंगे हम लगभग 1830 रुपये का, ठीक है। 1830 रुपये का हम एसएल लेके चलेंगे और 1800 रुपये का टारगेट रहेगा और 1820 रुपये से शॉर्ट करके चलेंगे स्टॉक को। अब चलते हैं सेकंड स्टॉक के ऊपर। दोस्तों हमारा सेकंड स्टॉक है एसआरटी, जैसे हम Shri Ram transport finance corporation के नाम से जानते हैं। ये स्टॉक दोस्तों आज हल्की सी गिरावट के साथ ग्यारह सौ बीस रुपये पे क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था ग्यारह सौ सत्ताईस रुपये पिचहत्तर पैसे, स्टॉक ओपन हुआ ग्यारह सौ छत्तीस रुपये, हाई लगाया ग्यारह सौ छियालीस रुपये पैंतीस पैसे और लो लगाया ग्यारह सौ दो रुपये पिचहत्तर पैसे। उसके साथ ही आप देख सकते हो वॉल्यूम की कंडीशन यहाँ पर दस लाख क्वान्टिटी की देखने को मिल रही है, ठीक है। अब इसके भी टेक्निकल चार्ट पर चलते हैं, कल के लिए क्या मूवमेंट मिलता है ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों एसआरटी का चार्ट पैटर्न मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया है। अब एसआरटी का अगर मैं चार्ट पैटर्न की बात करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों एक मिड का पॉइंट था जो हमें देखने को मिल रहा है करीबन ग्यारह सौ तीस रुपये के आसपास का। वहाँ पर स्टॉक ने काफ़ी अच्छा मोमेंटम भी किया है, ठीक है। सबसे बड़ी बात यह दोस्तों कि स्टॉक ने कुछ दिनों से ग्यारह सौ रुपये का लेवल को होल्ड करके रखा है। जैसे यहाँ पर ब्रेक करके जब यहाँ से रिकवरी आई, ठीक है, तो यहाँ पर बढ़िया से होल्ड किया, यहाँ पर भी किया, आज गिरावट आई तो भी उससे पहले उसने रिकवरी कर लिया। तो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट एसआरटी में यही देखने को मिल रहा है। उसके साथ ही दोस्तों आप देख सकते हो कि ग्यारह सौ बीस रुपये के लेवल के आसपास भी एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल रहा है। स्टॉक ऊपर जा रहा है, उसको होल्ड नहीं कर पा रहा, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है। और स्टॉक नीचे आ रहा है ना, ठीक है, तो ग्यारह सौ रुपये के लेवल के आसपास आने की कोशिश कर रहा है, उसके बाद भी ऊपर गया फिर नीचे आया, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो प्रॉब्लम यही देखने को मिल रही है क्योंकि दोस्तों स्टॉक देखिए कितनी ऊपर गया, लगभग ग्यारह सौ चालीस रुपये के लेवल से ऊपर गया, ठीक है, गिरावट आई, गिरावट आई, गिरावट आई, ठीक है, यहाँ पर भी देखेंगे गिरावट आई। तो एक्सपेक्टेशन ही अगर कल की डेट में मान लीजिए स्टॉक में ग्यारह सौ रुपये का लेवल नीचे के साइड में अगर ब्रेक होता है, मार्केट में अगर प्रेशर रहता है तो डेफिनेटली स्टॉक में भी रह सकता है। तो स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिल सकती है क्योंकि मार्केट में अभी प्रेशर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, तो डेफिनेटली स्टॉक के ऊपर भी रह सकता है। तो हम इस अकॉर्डिंग स्टॉक को ग्यारह सौ रुपये के लेवल के नीचे सेल करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए जो लेवल से वो अपडेट कर देता हूँ। तो दोस्तों लेवल्स की अगर मैं बात करता हूँ तो लेवल आप लोगों को कल की डेट के लिए मिल रहे हैं एक हज़ार बानवे, सॉरी एक हज़ार अंठानवे रुपये से। इस लेवल से आप स्टॉक को क्या करिएगा, बढ़िया से शॉर्ट करिएगा, ठीक है। टारगेट की अगर मैं बात करता हूँ तो एक हज़ार लगभग लगभग दोस्तों आप लेके चलेगा टारगेट पिचासी का, जो होगा लगभग आप लोगों के लिए तेरह पॉइंट का। इजीली हमारे लिए अचीव हो सकता है स्टॉक का मोमेंटम को देखते हुए, ठीक है। और एसएल की अगर मैं बात करता हूं तो लेके चलिएगा ग्यारह सौ चार रुपये का, जो होगा लगभग लगभग छः पॉइंट का, ठीक है। तो एसआरटी को शॉर्ट करना है कल की डेट में, दीपक नाइट्रेट को शॉर्ट करना है। ये दो बेहतरीन इंट्राडे की टिप्स है प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू। आपका टेक्निकल एनालिसिस क्या बोलता है आप उस अकॉर्डिंग ट्रेडिंग करिए, या आपके जो भी फाइनेंशियल एडवाइजर या ब्रोकर है आप उनसे भी कंसल्ट जरूर करिए। और साथ में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों को बताना चाहूँगा, जो भी हम टारगेट देते हैं उसका बिल्कुल भी वेट ना करें। आपको दो पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है, पाँच पॉइंट का मिल रहा है, चार पॉइंट का मिल रहा है, तीन का मिल रहा है दोस्तों, ठीक है, दस पॉइंट का मिल रहा है, पंद्रह का मिल रहा है। आप क्या करिए, बुक करके चलिए। आपको करेंट में जितना भी प्रॉफिट दिख रहा है उसको बुक करके निकल जाइए, क्योंकि दोस्तों कभी-कभी क्या होता है हमारा टारगेट पचास पैसे, पच्चीस पैसे, एक रुपये, दो रुपये से मिस हो जाता है, ठीक है, और स्टॉक रिवर्सल दे देता है। तो जिसके लिए दोस्तों करेंट में जो चीज़ दिख रही है ना उसको अगर आप बुक कर लोगे तो आप लोगों के लिए बहुत सही रहेगा। अगर यही सेम कंडीशन आप लोग आपकी ट्रेडिंग में भी यूज़ करोगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। तो ये है दोस्तों बेहतरीन इंट्राडे की ट्रिक्स और टिप्स जो आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा दे सकती है आगे इंट्राडे में, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।